हेलो और गुड मॉर्णिंग मैं शिलेश आप सभी का आप सभी की परिवार स्वागत करता हूं आप सभी का स्वागत है आपके वह चैनल यह सेंट ट्रास्टेशन पर आप लोग पढ़ें जी के निवर्जन और आज किस क्लाश में बात करेंगे सब्सक्राइब करेंगे तो आप लोग क्लाश को शेयर करतें लाइक कर दें और जो हमारे भारत के बारे में ही बात करेंगे ठीक है तो भारत एक क्रिश्र प्रधाने देश यानि हमारा देश जो है क्रिश्र प्रधाने से रहा था रहा है और हमेशा भीक ठीक है क्योंकि यहां पर लगभग 2 हाइच शिती ठीक है अगर हम है कि सब से निपर्सेंट मान लिया ठीक है हमारे भारत की डो थेट्प है सौ фोला जाए होता है मैं बता रहों डोंको तो Έ incred Oder en food लगबग लगबग भारत 70% जगों पर कृषी करता है यानि खेती बारी काण इस पर चलता है और बाकि 30% पर भाकि घयर है यह सब उद्योग धंदर यह सब चीज़ नहीं है यह 70% यानि हमारे भारत का दो तिहाई भाग कृषी के छेत्र में आता है ठीक है और अगर बात करें हमनों जनसंख्या का ठीक है तो जनसंख्या भी 100% माल लेंगा तो 100% भारत की बात हो लिए तो भारत में लगव 15 माफ कि जीगा पच्पन परसेंट लोग ठीक है पच्पन फिसदी लोग कृषी पर ही निरभर है कृषी पर ही उनका जीवन ठीक है चलता है कृषी पर ही उनका जीवन निरभर है ठीक है अगर हम बात करें पॉइंट का तो भारत ठीक है भारत का लगवग एसे हम लोग लगवग यानि 70 फीचदी भागचित्र जुबत, छेट्र क्रिशी के लिए ठीक है? ठीक है ठीक है? क्रिशी होती है, ऐसे कर तक है क्रिशी होती है, इस प्रकार से, यानि भारत का लागबच दो तिहाई भाग यानि 70 फीचदी, च्छेत्र किर्सी होता है इस पे किर्सी होता है और अगर वहीं जंसंख्या का बात करें तो भारत के लगभुख 55 परसें ठीक है ऐसे कर दें भारत के बारत के करीब करीब 55 फीसदी लोग किर्सी पर निर्भर हैं तो प्रद्वान देश और पहले सही था अभी भी है और हमेशार है यहां बहुत जादे माइनी में खेती होती है तो जो भारत का एरिया भारत का छेत्र है लगुद चेत्र फीस लिए सल लोग माल लें सो लोग माल लें तो उस पे लगभग फंदर पचया पर यहां लोग जीवान या पंके राते हैं वहीं पेटाइसथी और छेत्र में होते हैं तो यहां तक तो यह दरतिए जीए भग दो तिहाई भाग यानि 70 पिस्दी भाग किसी छेत्र है और बाकी 30 पिस्दी छेत्र अन्य जो उद्योग धंद्य है यानि घर है यह चिज़े ठीक है रहने वाली जुगें है यह यहां तर क्लियर है और वहीं अमेरिका का बात क्या जाए या फिर ब्रिटेन का कनाड़ा क अब यह चाए अब ब्रिटेन में चार कनाड़ा में आठ फिस्दी लोग किसी परने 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 यानि हमारे भारत में बहुत जाले लोग किसी पर नेरफार है यहां पर अगर इस पॉइंट कवर किया जाए तिक है ब्रिटेन ब्रिटेन में 3 फिस्दी अमेरिका में अमेरिका त्यकád यह जैंस्य बत कवर रहा है अमेरिका में 4 फिस्दी और कनाड़ा थीक है कनाड़ा में 8 फिस्दी लोग तो आठ पीसदी लोगो और क्या है करुदि पर किया निर्भर हुआ हैं के लोग आन्मे छेत्रों हैं लोग की चेत्र में यह काम करते एक है अगर based के भारत में कुल भूम 45 पहीं, स Québec कि अधोल अपृम्हये हैं, इसीफियान तक है अगर बिस्क्र एक निनागत. में अगर बात किया जाए भारत के खुर्वून में यह अलग चीजें तीक है किसी मतलब अलग अलग चीजें हो सकती चेशन करें भारत का ख्लून crystal में भारतKay कुल भूल भरत के कुल छेत्र ठीक है कुल छेत्र पर कुल छेत्र पर पर ठीक है यह कितना जाएगा 57.1 फीज़ दी ठीक है 57.1 फीज़ दी खेती के लिए ठीक है छेत्र के खेत्र में यानि फल सब्जें के लिए ठीक है इस्तर पर घ्र पर है ये सब इंडर्श्ट्री है यह सब चीज़ है जंगा यह चीज़ हो गई लेकिन उन्हीं छेत्रों में 70 पीशिती को अगर 100 पीशिती माले जाए ठीक है यानि अगर माले सो फीशिती में सिर्क खेती क्रिष्टिफटी एक क्रिष्टी जो हता है वाइसे घ्रकावट क्रिंध हो गया और सब का समगर ब्रकाषटी के रहे हो जाना तो लगभी 151 थिसदी क्या होता है उस पर खेती कि आज़ता है तक जब कि जब कि चीन में 12 परसेंट चीन के छित्र की चीन में 12 फिसदी खेती किया जाता बिटेंट में तेज फिसदी और वही पर अगर बात करें हम लोग अमेरिका का तो 22 फिसदी ठीक है अमेरिका का 22 फिसदी क्या होता है खेती करते है ठीक है खेती का छेत्र है अब सुनिए इसको जैसे हमारे भारत का टूटल 100 फिसदी में से 57 फिसदी टूटल 70 परसेंट ठीक है किसी का छेत्र है लेकिन अगर हम सौ फिसदी का 57 दस्मरों एक फिसदी देखें तो उस पर से खेती किया जाता है ठीक है मत सुपालन दुग्रुत बादन पसुपालन यह अलग चीज़ें ठीक है यहां तक क्लियर है क्लियर है यहां तक तो एक बार सभी शुरेंस क्लाश को लाइक कर दें ठीक है जबार चैनल को सब्स्क्राइब कर दें है ठीक है हो गया यहां तक क्लियर है यानि 70 प्रीसिदी जो है पिसी का छेत्र है लेकिन उस ब्रूब इसक्राइब होता है उसमें अगर सो परसेंट ने पूरे भारत का बात की जाए तो लागभाग 571 एक फिस पर जबकि जिन की खेत पर ठीक है चैनल की एरिया की 12 फिसदी पार्य जिनкусी किया जाता है बिदिकर कर प्रीमअिधाल यानि पर टीर सेश फिसदी कर दो शेत्र जाता है और अब अगर बात करें अगर फसल रित्मों का ठीक है फसल रित्मों का तो फसल रित्मों का अगर बात हो प्रमक्ष तीन फसल रित्मों का ठीक है अगर कह दें। भारत में मुख्य तीन फसल रित्मों या फिर थिक है या थिदर देख भारत मुख्य तीन और кино रित्मों करें। अब यह तीन फसल यूठ होती कौन है पहला तो अगर बात करें रभी फसल ठीक कैए पहला रभी पहसल रभी मुझे करें यह रभी फसल है रभी फसल दूसरा अगर बात करें, तो दूसरा होता है, जायद, ठीक है, रभी के बात खरीब कर सकते हैं, खरीब, खरीब, फसल, ठीक है, खरीब, फसल, उसके बात, जायद, ठीक है, उसके बात क्या जाएगा, जायद, जायद, फसल, ठीक है, दिख रहा है बच्चों आप लोगों को, को शेयर करेंगे और लाइक करेंगे और जो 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 आप्टूबर से लेकर अप्टूबर नमंबर अक्टूबर नमंबर एक के जाती है जो रभी फसल होती है है वो अक्टूबर नमंबर में वोई करें और किना करें तो इसकी कटाई आपरैल में हो जाती है , नमोंबर में बोई जाती है और इस फसल में क्या क्या आता है इस फसल का बात करें तो इसमें क्या आता है तिलहन आता है तिलहन लान नी सरसो आगया सरसो आगया मालते हैं आग गेहूं चना मक्का प hasn't है यह सब चिज थीए यह सुव आ नहीं सकता है यहीट है यह हो गया और यह छिज यह अ यह चीजह से ऑने हो गया उप्र है क्रा जाल में यह जाओं तर्व TP हो घाओंaus उनलः चौह जनके से कंवार इthree आ ces गता है यह यहांनि ऑक्टूबर नवंबर में जो चीजह बोई जाति और moral में चपती है तो रब फसल खेंशीन ते जिलाने हो नाती हो … ज़ो हो गया और यह सब चिज़े के रावी फसल में आती है अब खरीः फसल का बात करें तो खरीः फसल चो थे कई Mul और टीज जुलाईoj टक हो जाता है कि अक्टूबर-नम्ब्र तक जाति झाती खतब जैता है ठीक है अग्टूबर- था फ़िए अग्टूबर-नमंबर तक मितलक कल drill in a अगर हम भात करें ठान ठीक है इसे ढ़ी साल हो गया जुन जुलाइब में इसका रूपर हो कि जाता है और जाते ही चाते ही ओक्टूबर नमंबर तक जाते ही तो इसके फतब нормально क्रें तो उसमें क्या जाईगा, धान मतलब चावर कि चावल हो गया इसमें मक्का कि इसमें मक्का का कैरा जोजाएगा है यहा इसमें मनक्का उर्द जुन जुलाइं में भी बोया जाता है और अगर जायद का बात कर जाय तो होता है ये फरवरी ठीक है इसका अगर बात करें फरवरी अप्रेल, फरवरी मार्च कर सकते हैं. फरवरी मार्च में बोया जाता है और यह जाते-जाते हमारा जून, मैं जून तक खतम जाता मारि जुन तक क्या हो जाता से हूँ सोप हो जाति है यारी घर की घर सबजियां किस सब्सक्राइब को जाएंगे लुट इन सोब्सक्राइब अंबर के मज्ड बोया जाता है और मार्ज अपरैल के मज्ड काता जाता यहां पर क्लियर है और बात करें यहां फजार को सकता है एक ह तो जून जुलाई बोई जाती है और अक्टूबर नौमबर में डॉर्द यह पता है जैसे कि हरी सब्सक्राइब की बातम तो जाते हैं जैसे कि हाई सब्जियों की बात हो गई, यहां तक clear है, यह चीज़े हो गए, प्रमुक रितु फसले की, यहां तक clear है, नोट कर ले जले से, नोट क्या करना आप लोग वीडियो को रूप कर नोट कर सकते हैं, ठीक है, अगर प्रमुक फसले का बात करें, फसलों का टायप का करें तो इसे खाद्यान फसले हो गया थवसाइक फसली हो गया प्रेया प्रामुख हजा On कि अगर बात करें प्रमुक्र अश्ज़ब नत्रामुख हट пят extrem यानि कौन से फसले को योगदान देती है यह चिज़ों पर अगर बात करें खाद्यान फसले खांदन फसल एक है, खांदन फसल कह सकते हैं खांद 물론 अप् सब्ल एंद आधिए थो में। यहां पे अगाइं करें चावद गेह टो से तान प्रक्राव करें ज़व बाजरा और बची रागी डालें डाल हो गया रागी कोई फसल होती है और वहीं पर बात ठीक है यह जो फसले है यह ताल फसले है क्योंकि यह वहां फसले है अगर ब्यवसाइक फसले का बात करें ठीक है बेवसाइक फसले का बात करें ठीक है बेवसाइक अगर बात करें तो इसमें क्या होता है इसमें गन्ना हो गया तिलहन चीज़े हो गई और क्या हो सकता है मुफली हो गया तिक है स्वयवीन हो गया यह चीज़े हो गया मुफली मुफली हो गया स्वयवीन तो तिलहन में ही आ जाएगा ठीक है स्वयवीन हो गया यह चीज़े हो गई और वहीं पर बात करें और पुछ तो राई हो गया तिल हो गया गरम मसाले हो गया इस परिकार का गरम मसाले गरम क्या हो गया गरम मसाले वसाले हल्दी हो गया अजवाइन हो गया अजवाइन सौंफ हो गया सौंफ अदरख हो गया अदरख यह सब चीज़े की स्लीव पर हम लोग उगाते हैं यह बेवसाइक दृष्टी से उगाते हैं ठीक है मतलब स्वWhat is the दो सबसक्ट हैं रबर का सब्सक्राइब ने चたर संक हो गया है सब्सक्राइब करते हैं इसपिति यह नहीं तो इसी töप्र को बहुतना को कि कके सवक्राइब के सब्सक्राइब गला सब्सक्राइब करते हैं अपनी लिए hoppfा 민दु करते हैं चाहिए हूब आप आपको बताया कि अगर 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 आप बड़े पैमाले पर उत पादल कर रहे हैं तो उसको भी हम लोग ब्यवसाइक फसलों में रख सकते हैं अगर हम एप्सले यानी पीने वाला जीदे पीने वाला जैसे हो गया चाय चाय का खेती होता है चाय-पति का हैंकि नहीं उसके बाद कौफी का खेती होता है हालाग ये ब्यवसाइक ध्रीष्टी से भी फसले हैं और पैफ फसले हैं और तम भाकू तम कशे कमशे करें रेशेदार ने दार फसले दिख रहा है बच्चों आप लोगों को पिसेदार खशनों का अगर बाक किरा जाए तो कपास, जूट, सन, पटुआ, ठीक है, एह चीज़ है, कपास, कपास, ठीक है, कपास इससे क्या होता, गदार होई एह चीज़ है, जूट, जूट, ठीक है, बच्चों, जूट हो गया, पटुआ हो गया, पटुआ, अच्छा, आप लोग सुतरी देखे, हो सुतरी, जिसका वो जूट वाला बोरा बनता है, तो वो पटुआ का ही बनता है, ठीक है, पटुआ का बनता है, उसको क्या करते है, हमारे हैं पहले होता था, कि वैसे भिंडी की जितनी बड़ी-बड़ होते हैं, उनका दाठ, ठीक है, उनका जो प्लान होता है, लगभग दो धाय मीटर का, इतना बड़ा-बड़ा, ठीक है, प्रुने काट के सुखा के, उन्हें गर्डे में, माब किजिएगा, हां, ठीक है, पोखरा हो गया, तलाब होगा, उससे में जाकर डाल देतें, जब त यहो मक्ता, ज्वार, जाओ, बाजा, डाल Mobil boost हो गया यह सब चीज़े क्या होती है व्यवसाइक दिर्श्टी से होती है हाला किसी खाने के लिए भी उपयोग किया आता है ठीकिन कोई कितना खाएगा है कि नहीं वहीं पर अगर बात करें रिशिदार फसलों का तो रिशिदार फसल होती है कपास हो गया जूट पटवा मेस् कितने हैं चर्णा क्या होते है यह तक है घाघा सब्सक्राइब करेंगे अगर करेंगे थिक है अगर आगे बठति है तो यह चीज़ें होती है बहुत ही इपॉर्टन होती है अब अधम ही बात करें हम लोग से कि तिचाई की साधन का सीकते। कर्सी सिचाई साधन का हाँ अगर का बात करें हम लोग सिचाई भाग और सिचाई के साधन का तो यह जो अभी वह एवं ननकूपों से सिचाई किया जाता है उसका भाग इसके दो भाग हम बताएंगे इधर क्या करेंगे सिचाई साधन, आधर लिखेंगे इसके सिंचित भाग यानि जो साधन है उस साधन से किस भाग को कितना सीचा जाता है यह जानेंगे तो पहला अगर बात करें हम लोग क्वाव ननकूप खुआ है कुणवा वर नलकूप से कितरा सिच्चित भाग होता है कितने हम लोगे भाग को सिच्चित कहते हैं खुरा भारत का बात थोड़ा ठीक है ये होता है 55.9 यानि लगभग लगभग 56 फीसदी ठीक है इतना परसेंट भाग क्या होता है कुमा और नलकूपों से स्जित किया जाता है . अब कुमा और नलकूपों से पहले जमाने में पहसे जाता था , पहसे जमानी बहुत सरे प्रदेश है .. जेने इसकी अभुशकता है कि Can u क्योंकि जो पथדरीली जगह होती है तो यहां पर बोरिंग अब लुक जानते होगी जमीन पर क्या करते है ज़ा गवाहां कुछ न को गलाय जाता न्हां कि पॉसिबल है क्यों ही क्यों प्षूाung कि अगर बोरिंग करने का सोचा भी जाए तो बहुत महेंगा पड़ जाएगा वह बोरिंग करना ठीक है तो अब लगवर लगवर 56 फिजदी सिचाई होता है ठीक है और यह उन प्रदेशों में होता है जहां कि जमीने पथरीली है ठीक है यह चीज़ दितलिया है अब नहर से चाई का बात करें नहर से तो जो उत्तव सजाएं यहां पर बोरिंग से भी होता है नहर से हमारे उत्त्रप्रदेशं में हर छम्ता है जिसका है तो 31.6.3 माठेर चार फीसकी ठीक है 31.4 फिसदी नहर से सचाय किया जाता है पुरे भारत में 31.4 फिसदी नहर से सचाय किया जाता है बाकी 55.9 फिसदी यानि 56 फिसदी कुआ वर नलकूपों से किया जाता है बात करें उन्हीं तलाबों यहां पोखरों से ठीक है तलाब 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 एंड पोखरा ठीक है पोखरा से इससे कितना फिसदी सिचाई के जाता है इससे 6 दस्वनों एक फिसदी ठीक है 6 दस्वनों एक फिसदी लोग क्या करते हैं पोखरे वहां तलाबों से क्या करते हैं के यहां से क्या करते हैं लोग नाली बना देते हैं खेतों तक और इसे नहीं करते हैं पानी को उड़ेल ते हैं फिर इंजर ले जाएंगे ठीक है यह पानी वाला लुटाहर उसको ले जाते हैं है बड़ा से सक्ष्छन लगाते हैं मौन कृषिक वो यह पाणी खिच कर कें तुमें चला सकते हैं क्योक्कि यह ताओ पोक्रे होते हैं यह पानी को इत्वाद किया रहते हैं और ठंडब में और गर्यों में इसी से चलाते हैं टीक है लेकिन इसकी महत्रा च्छाह दस्मों गः तर पुरे भारत में किसदी लोग तानाव हम पोकल उठर से सचाइ करते हैं अगर चार चौथा का बात करें अन्य जो श्रूत है ठीक है अन्य श्रूत जैसे हमने बताया अन्य श्रूत मतलब बोरिंग ठीक है अन्य श्रूत तो अन्य श्रूत में बोरिंग आ जाएगा तो बोरिंग से हो गया और बागी धेपुल से हो गया यह अभी धेपुल कहीं कहीं तो पुमे वाला तो उपर मैंने बताए दिया तो अन्यशुत जो है वो 6.6 फीस दी क्या होता है अन्यशुत से चाहिए होती है हमार भारत में कृशी का बात हो रहा है यहां तक लियर है बच्छों क्लियर है अब हम लोग कुछ अलग बात करने का मतलब हो गया अब हम लोग जैसा कि यह सब चीज़े जाने ठीक है यह चीज़े लोग जान गया है कले है अब आधि क्लेर अब किसी की हब प्रकार भी आते हैं ठीक है क्रिसी के प्रकार के बारे में हम लोग चार्चा करेंगे क्रिसी के प्रकार क्रिसी के प्रकार यानि क्रिसी का कौन कौन सा प्रकार होता है मैंने बताया है क्रिसी का प्रकार खेती भी हो गया पस्पालन भी हो गया माफ किजिए मस्पालन हो गया दुख तुस्पादन हो गया कि यह भी कृसी का ही च्षित्र भूए तो अगर देखें ठीख है उत्पादन के मात्रा एवं उत्देश के आधार पर भारतिय कृषी को भीभीन प्रकारों में भाइद किया सकता है जैसर कि अभी पर लिखें ठीक है आपके स्क्रीन पर होगा पहला अगर बात करें हम लोग ठीक है अस्थानांतरन निर्वाहरन कृसी ठीक है इस प्रकार का ऐसा नाम है आपको समझना होगा अस्थाना तरनेर्वाहरन क्रसी का अगर बात पर यहां प्रसी कम जनसंख्या के अपशिक हो तो यह ग्यार क्षेतर सागे छिात्रों में होता है इस प्रकार का खेति इसमी क्या होता है इसमें जंगल इस प्रकार की किरिक्षी परिवार цен जंगल जंगल को काटता है यहां पर त्लिए अलब बच्चों जंगल इसको झून की खेती भी अभी आ गया थिकां परिवाद पूरा जो आदिवासी परवार रहते हैं तो आदिवासी क्या करते हैं जंगल को कात देते हैं, फिर उस पर क्या करते हैं, उस पेडों को चोटे चोटे पेडों को जला देते हैं, बकि जो जाल जाडिया होती है, जाडिया होती है, जाडिया हो गई, छोटे पेडों होते हैं, छोटे पेड, ठीक है, पेडों को जला कर, ये लोग क्या करते हैं, खे झाल देते हैं फिर मुरुके करूप लेता है और पर क्या करते हैं यह लोग खेधी करते हैं मैं का अब अगर यह बात करें तो कि क्रसी क्या करते है तिमला कर के तय घार करते हैं घ्षत त्यारल हम अब इसमें क्या होता है जब तयार्ठ होता है इस में खेती करते का अजो छोड़के फिर तो यह काम है वह अस्थाई नहीं होता है और इसे ही कहते है जूम की खेती कहते है कि खेती करें जबने हां जो होते हिइड मतलब ढूलब तरह कोई नियंव कादा नहीं फालो करताएं कि जंगल काटेंगे तो क्यों काटेंगे कैसे काटेंगे यह सब कुछ नहीं बहुत जाएंगेiba करना कोहते हैं सब्सक्राइब करते हैं वह नहीं है का मिने उपज होती है जुम की खेती है ठीक है तो इसको हम लोग करते हैं यह क्या होता है इसके बारे में जानेंगे यह यह कहरा है इसके अंतरगत एक वर्ष में एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसले उगाई जाती है इससे रीले क्रॉफिंग एवं ओवर्लैपिंग के नाम से भी जाया था बिल्कुष जैसे हमारे हम उत्तर प्रदेश के जलवाई हैं यहां पर एक वर्ष में दो फसले या तीन फसले जैसे कि यहां पर हर चीज उपता है धान की खेती भी गेहूं की खेती भी हरी सब्जों की क्या हुआ है तो यहां पर यह बिल्कुष सही मतलब एक वर्ष में एक वर्ष में डो या दो से और श्यदू भी कि दे दर्यान से अधिक फिल्द कि एक छेश्ज एकثन करना क्या करलाता है यह कहलाता है बहुत फसली करसी कहलाता है यह तक लिए बच्चों एक निट खत्म होगे जाल देते हैं तो यह चीज़े इसे और ही नाम से जाना जाता है की एक मिनट्स है हां तो इससे किस भचने आप रहें हां अब लोग कर लिए इसे औरहिज चाला में क्या क्शन करें है एसे और दो करें जाना कर दो कि ऑल्यवत Phasel два कर दो होता है तो इस और चिस करता है रिले क्रॉपिंग और ओर लेपिंग और लेपिंग और लेपिंग और लेपिंग और अभी दाल दी तो यह चीज़ से मुत्मी है इसे क्या कहते है इसे रिले क्रॉपिंग और लेपिंग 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 और लेपि यहाद है clear और वाट सबीश्ट्रेंस क्लाश टो शेयर करेंगे और monitor को जरूर सब्सक्राइब करना ना भूलना ठीक है चैनल को जब लोग सब्सक्राइब करते तौ एक अंधर से क्या होती है कि हाँ बचों को समझ में हा रहा है लाइक करते हैं अब सब्सक्राइब करते हैं एक खासला बढ़ता है कि नहीं तक क्लिया थे नोट हो गया इसे और ही फसले हम जानेगे अभी तो दो ही प्रकाय होगे आस्थाना अंतरन निर्वाहरन पिरसी यानि की जुँं की खेती इसको भी कहा जाता है इसको जुंगी खेत दिविक आता है और दूसरा होता है बहुत फसली बिच्टी एक चलिए अगर आप बात करें हम लोग अंतरवर्षी एक प्रसी कृष्टी इंतरवर्षी कृष्टी आप अंतरवर्षी क्रसी क्या होता है इसको जानेंगे थीक है तो हां इसको जाएंगे, दो आजामन फसलों को साथ साथ और ऑगाने की परिक्रियार काया doesn't ा एक साथ साथ एसा नहीं कि आपने थेत में अलग लग ताम पर दो एक ही ताम ज़ंदीघर वॉपhnasa एक ही साथ, एक ही साथ दो फसलों को उगाना, उगाना अंतर वर्षिय कर्सिय कहलाता है कहलाता है, अब सुनिए यह क्या होता है, यहनि अंतरवर्ष्य किर्षी एक ही साथ दो फसों को एक ही समय पर, ठीक है, एक ही समय पर, ठीक है, एक ही समय पर उगाणा या फिर ठीक है, एक ही साथ बोना, वो क्या कहलाता है, अंतरवर्ष्य क्या कहलाता है बच्चों, क्या कहला अंतरवर्षिय किसी किलाथ अब इसमें अगर बात करें तो यह होता कैसे है अब मान रहते हैं कुछ किसान होते ठीक है गन्य की बुवाई अक्टूबर में कर देंगे तो जब तक गन्य का अंकुलरित होगा गन्य तब तक वह क्या हो जाएगा सर्सो बड़ा हो जाएगा ठीक है जब तक समय आएगा जबने का समय आए गया जया यह कि लिए deduct probably Прिंड़ इस प्रकार कि क्या हो जाएगी वह अंतरवर्ष्य कृष्य क्रशी क्यालाती है यानि एक इस सामये पर दो दो फसों को अब अगला अगे थे यहां तक यहां थे तांग्या प्रढाली के अगर बात करें यह इसको अगर देखा जाए तो वन विभाग द्वारा विक्सित यह फलोत पादन एवं वन प्रबंधन की एक संयुक्त पडाली है इसके अंतरगर बिना किसी लगान के कृष्कों को एक निश्चित समय है तो भूमी दी जाती है जिस पर वे कृष्षी के साथ साथ विच्छा पड़ भी करते हैं तांग् एकी इसे प्रड़ाली है जिसमें ठीक है जिसमें वन विभाग के स duel काल समय और को जमीन देता है देता है ताकि वो बिच्छा रोपन करके फल उतपादन कर इस परिकार का ठीक है यानि जो फल उतपादन वाले पड़ा लिए जिसने किसी के पास खेत नहीं है तो उसको सरकार क्या करेगी बन भाग क्या करेगा उसको जमीन देगा ठीक है तो उस जमीन का वो कोई किराया नहीं लेगा सरकार बलकि आपको क्या करेगा आप उसको पर फल उप जाएंगे जितने वर्षों का अग्रिमेंट हुआ रहेगा उससे सबसे ठीक है तो उसका जो फल होगा उससे आप बेचेंगे सरकार को उससे फायदा होगा कि नहीं वह तो बात की बात है तो उससे सरकार इसली ऐसा करती है कि उस पर ब्रिच लगाए जाएंगे अगर बात किया जाए तो उससी चाई के साथ ताकि हमारा पर्यावरन ठीक है ठीक है और वह बिच्छ लगा कि कि चित्र में क्या होगा उनका उन्नति होगा ठीक है फल की बढ़ती होगी विच्छार ओपर करके क्या करेंगे फलों की अपूर्ती की जाए ठीक है क्लियर है त तो उसक्रिष्णिक अगर बात किया जाए तो सिचाई के साधन कि अभाव वाले खेत्रों जो होते हैं जहां पर सिचाई का व्यवास्था नहीं होता है उनगारों में जहां 50 cm सी कम वर्षा होती है यानि बार्ष महां पर लगवग लगवग होती इनियां इस परकास की होती लेकिन कम मात्रा में यह चीज़े देखा जाए ठीक है हां तो क्लियर है बच्चो यानि ऐसे छेत्र जहां पर क्या हो कि बारिश की संभावना ना हो ठीक है यहां पर अगर देखा जाए भारिस या पानी ठीक है बारिस या सिचाई के अभावाले छेत्र अभावाले छेत्र वाले छेत्र होते है उन शेतरों में चżejतरों में किया जाता है जो किस्षि किया बारिश हो जहां छ क्या होगा busker कि अरहाय के से बारिश की आपशकता नहीं होगा तो यह जो चीज़े होती है ऐसे जगहें जहां पर वारिश और सिचाई का अभावब होता है यानि कम मात्रा में होती है तो वहां पर जो क्रिसी होता है होता है उसे क्रिसी कहते है अब देखें इससे खॉगया मटर हो गया या पिर केले चना हो गया अरार हो गया इन सब चीज़ों के लिए क्लिए पानी की जाले संसादन क्या उप्षक्ता पानी क्या उप्षक्ता नहीं हो गया है सर्सों में भी एक पानी ठीक है अरहर हो गया हुआ पर भी एक पानी एक मतलब पानी नहीं रहेगा जाले मात्रा में तभी वो हो जाएगा ठीक है यह चीज़े होती है महाँ पर क्रसी किया आत अब अगर हम बात करें विस्त्रित कृसी का विस्त्रित कृसी का यानि विस्तार वाला च्छेतर जोता है अब यानि जहां पर किसी के संसाधन जो होते हैं वहां पर जो खेती बारी की जाती है वह क्या होती है विश्तित क्रसी होती है ठीक है ऐसे कहते हैं हम लोग क्रसी के बहुत बड़े पैमाने ठीक है पैमाने पर संसाधन धन के होने पर जो क्रसी की जाती है ठीक है उसे कहते हैं विश्तित क्रसी ठीक है क्लियर है यानि विश्तित क्रसी मतलब ऐसा क्रसी का छेत्र जहां पर हर चिज़े मुहाईया हो मतलब वह आप अपको क्रसी बहत करना रह जिसे आपको नहीं चलाना है तो उसका कुछ न को सिस्टम हो है कि नहीं आधुक दौनिक भीधी द्वारा इस प्रिकार का अगर बाद करें वाइव Krishni अब वाइव Krishni क्या है इसको दें वाय व कुष्छी ञाया वाय व कृर्षि यह जो है इस्रायल से इसका न्यांकार रहा है तो इसको सुनेंगे 236 दौरा बिन कशितING photographs कि चुछ हुआ है कर कोई नहीं छोड़ी इस्राइल द्वारा विक्सित प्रडाली में बंध डिपों में बीच उगाया जाता है जिसे पौधे की जड़े अनावरित रहती है इन जड़ों को पानी का उप्राय चले से वहरों से दिया जाता है ठीक है इस प्रकार का यानि ठीक कinkling कें बंध पैकेज ठीक है बंध पेकेट हो पैकेट हो या फिर पीपों ठीक है या डिपों में पौध हो ठीक है पौध हो को उगाना वुगाना एbn एभव कंपूेटर बिधिन नहीं कंप्यूटराइस नहीं पी अ पानी का फबार करना यह होता है यानि आप लोग देखें होंगे पॉधसालों में पॉधसाला जो होता है वो इस्राइल विधी से ही किया जाता है जाता है चीजसे होती है और बात करें रोपड कर सी टिक है रोपक्र क्रिशि क्या होता है रोपड करिशी क्या होता है क्रिसी तो रोपन क्रिसी का अगर बात करता है यह एक प्रकार की जाड़ी क्रिसी अत्वा बिच्छ क्रिसी है इस पडाली के अंतरगत नगदी फसल का उत्पादन करता है ठीक है ज्रबिच्छों का लुआ है यह रहा हम रो डाला हुआ ने वीच्छों करता है फोल वीच्छा रना करता है यह झाली वीच्छों कि जो जो किसी का जमीन तो बाष चेत्र का कुछ नूख जरड़ नौट गीने तो फैड़ी जिता लेकिन दर्बॉल वेदिका कृष्षी क्या होता है इसके बारे में जानेंगे तो वेदिका कृष्षी का अगर बात करें ठीक है तो यह जो होती है भूम की ढाल की आड़ी दिसा में ठीक है भूम को डाल किया रहता है ढ़ाल की जाल की आड़ी दिसा की बनाई गई वेद का पर की जाने वाली कृषी को हम लोग क्या कहते हैं वे तिक क्रसी कहते हैं ठीक है भूम की धालू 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 यह अब हम आणी दिसा ठीक है यह अब हम आणी दिसा दिसा पर की जाने वाली खेती की जाने वाली किछाने वाली परसीव यहनि भूम की ज़ो हम आणी जैसे खेत समाल के किसी का ऐसे उंचा से लेकर नीचा हो जासे कि इमालत है इस प्रहत्यायर का हो, ठीक है, उचाई पर हो फिर ये नीची आया, तो यहाँ पर जैसे हम कुछ बोएंगे, तो पानी की जो चलन्ग होगी, पानी का जो प्रहार होगा, वो ध्ध्लार की तरफ चाएगा, ठीक है, उचाई से ध्लार की तरफ चली से इस प्रकार की किरसी को फिर लास्ट अगर बात करें हम लोग जल किरसी का जल किरसी को जल किरसी का ऐसे वह सारे प्रकार है जल क्रिसी को विथा हिए क्या क्रिसी में पोचित करके और भाइध में इसका प्रयोग किलाता है किया जाता है यानि इसमें होता क्या है इसमें क्या किया जाता है जब यह जो बिधी है जल क्रिशी जो है वो है मैंने आपको बताया हाइड्रोपोनिक्स हाइड्रोपोनिक्स जो नामक कोई तक बहाता है हाइड्रोपोनिक्स में क्या किया जाता है हाइड्रोपोनिक्स के घौल ठीक है के घौल लगा कर उगाना तो यह चीज़े हों से हाइड्रोपोनिक्स के घौल में ठीक है पौधों कोई है तो उसमें मिला देंगे घौल को फिर पॉज़ा पॉज़ा उसको क्या कहेंगे जल कृसीव इस प्रिकार की चीज़ें आप लोगों को समझ गाए तो इसके जो आगे का चीज़े बचे में उसको पर भी में कभी न कभी कुछ बिडियो बनाऊंगा प्लाश चलाऊंगा तो फिलाल आज के लिए बस इतना ही मिलते है आज रात नौबे तब तक नमस्कार थैंकि सो मच जय हिंद जय भाई एंड है वे नाश्टे थैंकि सो मच